alluarjun की फिल्म से चोरी किया गया गाना करंट लगा फिल्म सर्कस विवादों में घिरती नजर आ रही है। सोशल मीडिया यूजर्स और नेटिजन्स का दावा है कि करंट लगा को साउथ इंडस्ट्री के सुपरस्टार alluarjun के गाने से कॉपी किया गया है। बॉलीवुड अभिनेता ranveersingh इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म सर्कस को लेकर लाइमलाइट पर बने हुए हैं। उनकी यह फिल्म 23 दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। हालांकि रिलीज से पहले ही सोशल मीडिया पर ranveersingh और deepikapadukone के गाने करंट लगा पर बवाल मच गया है। आखिर ये बवाल क्यों हो रहा है, आइए जानते हैं। करंट लगा गाना रिलीज होने के बाद ही काफ़ी चर्चा में है। इस फिल्म के गाने में रणवीर और deepikapadukone के किलर डांस मूवमेंट देखने को मिल रहे हैं। दोनों फिर से अपनी सीजनिंग केमिस्ट्री और एक्सप्रेशन से सबका दिल जीत रहे हैं। लोगों को दोनों की ये केमिस्ट्री बेहद इम्प्रेस कर रही है। इसी बीच सोशल मीडिया पर गाने को कॉपी करने का एक अलग ही हंगामा मच गया है। जी हाँ, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और नेटिजन्स का यह दावा है कि करंट लगा गाने को साउथ इंडस्ट्री के सुपरस्टार alluarjun के गाने से कॉपी किया गया है। दोनों गानों का एक एडिटेड वीडियो इंटरनेट पर काफ़ी वायरल हो रहा है। इस वीडियो के सामने आने के बाद यूजर्स के तरह तरह के रिएक्शन आने शुरू हो गए हैं। एक यूजर्स ने कमेंट में लिखा, खोदा बॉलीवुड निकला साउथ, तो वहीं दूसरे यूजर्स ने कमेंट करते हुए लिखा, पहले फिल्मों की नकल करते थे और अब गानों की। बता दें कि रोहित शेट्टी इस फिल्म को प्रोड्यूस और डायरेक्ट कर रहे हैं। ये फिल्म क्रिसमस के मौके पर रिलीज होने वाली है। इस फिल्म में ranveersingh के अलावा poojahegde, Jacqueline Fernandez, varunsharma lead role में नजर आएंगे।
इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए सिने आजकल news. नमस्कार।